दोस्तों आपका स्वागत है Wisdom Jobs डॉट कॉम में। मेरा नाम Ashok, faculty for reasoning as well as science and engineering. आप देख सकते हो अपने अलग-अलग तरीके के वीडियोस, शॉर्ट वीडियोस जो भी बना रहे हैं और कॉन्सेप्चुअल वीडियोस जो भी बना रहे हैं, आप देख सकते हो हमारे प्लेलिस्ट में चेक कर दीजिए। ये सभी जानकारी के लिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए, जो कि आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिल जाएंगे। सो आपका प्रिपरेशन एक साथ में हो जाए। सो अभी हम देखते हैं ऐसे शॉर्ट वीडियोस में आज इस वीडियो में क्या रखे हैं। तो दोस्तों इसमें देखते हैं, ये वीडियो में आप देख चुके होंगे दूसरे शॉर्ट वीडियोस में भी, जैसे कि एक एक करके हम सॉल्व कर रहे हैं। अभी इस वीडियो में चेक करेंगे जो कि प्रीवियस क्वेश्चन ले लिया है हम इस वीडियो में 2015 का और ऑर्डरिंग एंड ranking का क्वेश्चन। ओके, सो रिजनिंग एबिलिटी का आपको बताया। सो कॉमन डेटा क्वेश्चन दे रखे हैं। सो कॉमन डेटा क्वेश्चन में ऐसा होता है कि क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत आसान है, यानी आंसर देना बहुत सिंपल है, जो कि हम पहले इसको सॉल्व कर सके, जो भी डेटा दिया हुआ है उसको आइडेंटिफाई कर उसमें से हम निकाल सके कुछ पॉइंट्स ऐसे जो कि हम आंसर कर पाएंगे ऐसे क्वेश्चन। ओके, सो ये अगर कर दिया हमने, सो दोनों क्वेश्चन के लिए ये आसान हो जाएगा, दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करेगा। अगर ये ठीक तरीके से कर नहीं पा रहा है तो दोनों क्वेश्चन रॉन्ग भी हो सकता है। तो आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि दोनों क्वेश्चन का मार्क्स आपके सिर्फ इतने ये डिस्क्रिप्शन में है। सो आपको सॉल्व करना है, ये पहले कॉन्सेंट्रेट करना है। इसके बेसिस पे आप ज़रूर कुछ ही सेकंड में, very less time, okay, within four to five seconds में आप आंसर इसका दे सकते हो, है कि नहीं। सो फोर टू फाइव सेकेंड्स भी नहीं, कभी दो तीन सेकंड भी, या so very less time we can answer that. So अभी चेक करते हैं हम पहले क्या डिस्क्रिप्शन दिया है उसके हिसाब से हम कैसे कुछ ऑर्डरिंग ऑर्डर बना सकते हैं इसका। जो भी फ्रेंड्स यानी फाइव फ्रेंड्स दिया हुआ इधर, वो फ्रेंड्स का ऑर्डर बनाना है किस हिसाब से, based on their height. Okay, please subscribe कर दीजिए जो कि आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, सभी वीडियोस का नोटिफिकेशंस आ जाए। सो, सभी वीडियोस इकट्ठा कर लीजिए जो कि प्रिपरेशन ठीक तरीके से हो आपका। सो, पहले रीड करेंगे, जो कि ऐसा भी हो सकता है कि अभी फर्स्ट पॉइंट का लास्ट पॉइंट से रिलेट हो, इसलिए पहले ग्लांस देना चाहिए। ओके, सो देखेंगे हम, each of the five friends F G H and I and J has a different height. H is taller than both I and G, okay, but shorter than J. J is not the tallest, G is not the shortest. The tallest of them all is 172 centimeters tall and the second shortest is 160 centimeters tall.
कुछ मुझे ऐसा ऐसा लग रहा था कि पढ़ते पढ़ते मुझे ऐसा लग रहा था कि अरे इंफॉर्मेशन कुछ ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन है ज़्यादा ही दे दिया तो ये आसान सा हो जाएगा प्रॉब्लम, मुझे ऐसा लगा जो पढ़ के। सो, इसलिए मैं बोलता हूँ कि जो भी क्वेश्चन दिया हो पहले पढ़े पूरे तरीके से, आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, मिल जाएगा, यानी आपको एक आइडिया कॉम्प्रिहेंड हो जाएगा, माइंड में दिमाग में आ जाएगा कि अरे यार ये सॉल्व करेंगे हम। लेकिन वो कॉन्फिडेंट आने के बाद ये नेक्स्ट टारगेट ये होना चाहिए कि कम समय में सॉल्व करना है इसको। सो अभी चेक करते हैं कैसे सॉल्व करें इसका। फाइव फ्रेंड्स, यानी मैं ऐसा रख लेता हूँ ऑर्डर, ओके, हाइट के हिसाब से। सो, सबसे बड़ा, सबसे लंबा बोल बोल सकता हूँ मैं, टॉल, ओके, सबसे टॉल यानी टॉलेस्ट कौन है, ओके, ये इधर बैठेगा शॉर्टेस्ट वाला, ओके, सबसे छोटा वाला इधर खड़ा होगा, okay, so tallest to shortest ऐसा ऑर्डर बना है। इसका मीनिंग, ये सिंबल का मीनिंग तो पता है आपको, ओके, डिक्रीजिंग ऑर्डर बना रहा हूँ मैं। सो, इसी अभी ब्लैंक्स बना दिया मैं, इसको पुट करूंगा जो भी इंफॉर्मेशन दिया, अगर हो सके तो पूरे तरीके से ऑर्डर बना देंगे इधर। सो, देखेंगे हम इधर क्या दिया हुआ है। Each of the five friends, okay, then uh, that is anyway basic statement. H is taller than both I and J, यानी हम ऐसा लिख सकते हैं I and J, यानी इनका पोजीशन एग्जैक्टली पता नहीं है हमको, I किधर रखे, J किधर रखे, okay, but shorter than J, यानी J से J इससे लंबा है, ओके, शॉर्टर देन J, इसका मतलब यही हो गया जो मैं पुट कर रहा हूँ इधर सही बना कि नहीं, सही बना। Then J is not the tallest, J is not the tallest, यानी अभी कितने लोग हो गए इधर, J H I J, सो आगे अभी J H से लंबा है, जरूर इस ये J जो है I और G से भी लंबा होगा, यानी यहाँ चार लोग आ गए इधर। सो बाकी बचा कौन, F बच गया, जरूर F का पोजीशन यही होगा। इतना बता सकता हूं कि इस इंफॉर्मेशन से till this till this point मैं इतना बता सकता हूं कि F का पोजीशन ये हो गया, J का पोजीशन ये हो गया, H का पोजीशन ये हो गया। अभी इतना आइडेंटिफाई करना है कि ये दोनों को किधर रखे, अभी I और J को ये दोनों पोजीशन में ठीक तरीके से किधर रखे। सो, इतना तो आ गए यहाँ तक जो स्टेटमेंट दे रखे हैं। सो, अभी पढ़ते आगे जाके क्या दिया हुआ है, G is not the shortest. अभी इतना ये दोनों को ये इसमें फिल करना है, I को J को, I को और G को। सो, अभी इंफॉर्मेशन दे दिया, G not the shortest, यानी G इधर तो बैठ नहीं सकता, यानी G का पोजीशन हो गया ये, तो ये हो गया I का पोजीशन। आगे अभी ऑर्डर बन गया अपना। सो, आगे जाके ऑर्डर तो बन गया है, लेकिन आगे जाके और भी डेटा दिया हुआ है वो भी रखना है इसके साथ, जोड़ देंगे हम। ऐसा क्या दिया हुआ है इधर, the tallest of them all is 172 centimetres, यानी सबसे टॉलेस्ट कौन है, F। उनका हाइट कितना हो गया, मैं लिख लूं मैं इधर, इसका हाइट हो गया 172 सेंटीमीटर्स। एफ का हाइट दे रखे है जो कि टॉलेस्ट का दिया हुआ, टॉलेस्ट कौन है, एफ इधर। सो एफ का हाइट है 172 centimetres. And the second shortest, second shortest किधर खड़ा है इधर, so obviously this is second shortest, ये सेकंड शॉर्टेस्ट हो गया जी। सो जी का हाइट कितना दिया हुआ है, 160 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर्स। अभी ये पूरे तरीके से हम फ्रेम कर लिया, जो भी इंफॉर्मेशन दे दिया इकट्ठा कर लिया, एक ऑर्डर में बना दिया हमने। ओके, सो ये जो ऑर्डरिंग बना दिया, सो इसका हिसाब से अभी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ऐसे झट से, आप देख सकते हो कितनी आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो ये, है कि नहीं। सो ये इंपॉर्टेंट चीज है ऐसे कॉमन डेटा क्वेश्चन में। अब अभी देखिए क्वेश्चन क्या दे रखे हैं, which of the following is true with respect to the given arrangement. अभी इसमें से स्टेटमेंट पढ़ते पढ़ते हम आइडेंटिफाई करना है। सो जो पहले जो भी आपको सही लगेगा, यानी जो भी आप यहाँ चेक कर लिए थे, ऑर्डर बना लिए थे, इसके हिसाब से सही लगेगा, वह आंसर आ जाएगा आपको। ओके, ज्यादा से ज्यादा आपको यानी पांच ऑप्शन है तो अगर पांचवा जो ऑप्शन है वो सही लगेगा तो आपको ज्यादा से ज्यादा पांच सेकंड लगेगा इसका आंसर देने का, है कि नहीं। अब देखेंगे हम, I is the third tallest among them, is it so? No, ये गलत है। Only one person is taller than F, नहीं है, ये भी गलत है। एफ खुद टॉलेस्ट है। Okay, none of the given options is true, अभी ये बता नहीं सकता इसका कुछ। ओके, अभी ये आगे जाके देखेंगे दोनों, अभी ये भी, ये दोनों भी गलत हो गया तो ये ऑप्शन देना चाहिए आपको। सो अभी ये ऐसे रखते हैं हम, H height is 160 centimetre, H किधर खड़ा है इधर, लेकिन हाइट किसका 160 है, जी का 160 है, एच का नहीं है, तो ये भी गलत है। अभी चेक करेंगे पांचवा, F height is definitely more than 160, हाँ ये बता सकते हैं, डेफिनेटली बता सकते हैं हम, जो कि एफ हाइट, जो कि जी, जी का हाइट हमें आ, पता कर लिया कि 160 है, सो एफ तो सबसे लंबा है, सो टॉलेस्ट का जरूर 160 से ज्यादा ही होगा जरूर। सो ये हो गया अपना आंसर, ठीक है कि नहीं। सो ऐसा ऑप्शन जो कि मैं एक्सप्लेन करते करते आपको कुछ कुछ थोड़ा सा ज्यादा लग गया होगा टाइम, लेकिन आपको आइडेंटिफाई कर सकते हो, आपको ऐसा मीन्स आप समझ सकते हो कि कितने आसान हो जाएगा once you solve accurately. So accurately solve करना ही है, जो कि आप ऑप्शन दे सकते हो विद इन सेकंड्स, ऐसा कि तीन चार सेकंड में आप आंसर दे सकते हो। सो, जो कि हम देखेंगे, सो, अगला क्वेश्चन जो भी ये पहला वाला है, दूसरा क्वेश्चन कैसे दे रखे हैं या सो दूसरा क्वेश्चन क्या दिया इधर, H height is 8 centimetre more than G's. Okay, so ये इतना पढ़ते पढ़ते हमको इतना ध्यान में आ गया कि जी का हाइट कितना है, 160 है, यानी एच का हाइट कितना हो गया 160 प्लस इससे 8 सेंटीमीटर ज्यादा है। ओके, एच का हाइट कितना हो गया? 168 है कि नहीं? सो 168 हो गया। सो क्या पूछ रहा है इधर, which of the following can be H height. So as simple as that. So 2 second में आप कर सकते हो ये, है कि नहीं? सो जो सॉल्व करना टाइम आपको लग रहा है ये सॉल्व करने में, ये इकट्ठा करने में डेटा, सो ये ऑर्डर बनाने में, सो ये ऑर्डर बना दिया आपने तो बहुत आसान हो जाएगा, लेकिन ऑर्डर में कहीं गलती गया, सो गलती कर दिया आपने, सो दोनों क्वेश्चन चले जाएगा, आपका नेगेटिव मार्किंग भी हो जाएगा। ऐसा कॉमन डेटा क्वेश्चन से आप सो अटेंटिव रहना चाहिए, ओके, फोकस्ड रहना चाहिए सच क्वेश्चंस में। uh, या ऑप्शन या सो आंसर दे दिया हमने इधर। लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों से, ताकि uh, वो भी प्रिपेयर कर सकते ठीक तरीके से। सभी इकट्ठा कर लीजिए जो शॉर्ट वीडियोस, अभी इतना ही ये शॉर्ट वीडियो में, जो दूसरे और कुछ प्रॉब्लम्स भी कर चुके हैं हम प्रीवियस क्वेश्चंस और important models, frequently asked questions type, आप uh, उसका भी आइडेंटिफाई करके सभी इकट्ठा कर लीजिए और uh, पढ़ाई कर लीजिए ठीक तरीके से। Do comment if you have any suggestion, suggestion है तो कमेंट कर दीजिए, आप सब्सक्राइब कर दीजिए ज़रूर, जो आपको इसका इन्फॉर्मेशन मिल जाए सभी शॉर्ट वीडियोस का। Thank you for watching this video. So दोस्तों, आपको पसंद आ गई होगा ये वीडियो। सो जैसे हम शॉर्ट वीडियोस के ये सीरीज़ बना रहे हैं, यानी आपके प्रिपरेशन के लिए आसान कर सके हम, जो कि आप एक एक करके आप वीडियो देख सकते हो और उसका तैयारी कर सकते हो। सो इकट्ठा कर लीजिए सभी वीडियो का, जो कि प्रिपरेशन पूरी तरीके से हो आपका। सो जो इसीलिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए, जो कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे हर तरीके के वीडियोस का अपडेट्स मिल जाएंगे। सो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, इन्फॉर्मेशन शेयर कर दीजिए, जो कि उनका भी प्रिपरेशन ठीक तरीके से हो जाए। Thank you. अभी जो भी कमेंट्स हैं, डाउट्स हैं, सो कमेंट कर सकते हो अपने कमेंट सेक्शन में। So thanks for watching.